चित्रकूट में ऐसी प्रियोग साला है जहां पर आपको जड़ी बूटियों से आरवेदिक दवाईयां बनाई जाती हैं। ये दवाईयां काफी लाबदायक बताई जाती ऐसा इसलिए क्योंकि आरोग धाम के अंदर बाग में आपको हर प्रकार के पौधे मिलेंगे उन्हीं पौधों की जड़ी बूटियों से तयार किया जाता है दवाई। बदलते जीवन सेलिम इंसान जल्दी राहत के लिए अलग अलग और सहस्पंदतियां अपना रहें। लेकिन असाद बिमारी को जड़ से मिटाने के लिए आरवेद चिकेट सा पदती रामबाड बताया गया है। इससे कई बिमारीों को रोका जा सकता है तो कुछ बिमारीों को हावी होने से बचाया सकता है। खास बात है यह कि इन जड़ी बूटियों से बनी दवा का कोई साइड इफेक्ट भी नहीं होता है। आरवेद महात जड़ी बूटी नहीं, आरवेद एक प्रैचिन पदती है. चित्रकूट के चित्रकूट पाट साला में जड़ी बूटियों को मसीनों से बनाने वाले कारीगर मितलिस पांडे ने बताये कि यहां पर जो भी आरवेद जड़ी बूटियों या दवा तयार कराई जाती है, वो सब भी बिलकुल देसी रहती हैं. क्योंकि यहां के आसपास के किसान लोग जड़ी बूटियों के बिसे में काफी जानकारी रखते हैं, वो लोग लेकर हमारे यहां आते हैं, फिर हम उसका सैंपल लेकर चेक करते हैं, उसके बाद ही उन जड़ी बूटियों को लेकर अपने दवा में समलित भी करते हैं, साथ भी इसी के सहारे अपना पेट पाड़ करके जीवन्यापन कर रहे हैं। हम चित्रकूट में बड़ी बाग होने के बाद यहां पर कई प्रकार के ऐसे पौधे हैं। जाता है जैसे यहां अच्छा बनाए जाता है। यह सब समान कहां से उपलब होता है जैसे जो यहां पराता है। बाओं के वही लोग यहां कोट के जड़ी मुटी दे जाते हैं। आप अच्छा बाद अच्छा बनाए जाता है। आप अच्छा बने त्यार होती है। अब यह उपलता है। अपने यहां बाग है उसरी वाटिका है, अपने यहां स्वयम कच्छी जड़ी गुटिया जो वाई जाती है, तो जैसे कुछ प्रोडेक्टिर हैं जो बने हैं, जो भारत के 1600 सोहरों में सप्लाई हैं, लिली गुजरात बगेर आपने यहां बोडेक्ट की सप्लाई है, हरबल ह जैसे एक आई है, आपको एक बोडेक्ट इखाते हैं, यह मधमे हारी चोल, यह पंचगप से सोधी थे, जामुन गुटली, करेला वीच, नेम वीच, गुल्मार, पेटपत्ता, चिरायता से बना हुआ यह पाउडर है, यह 300 यह 300-400 सुगर अगर किचिक रहती है, तो यह इतने वर्स्तों से लगभाग यह चल लहा है, यह पर कहां से लोग आते हैं दवा लेने के लिए, यह बहुत दूर दूर से आते हैं, जिसे राजर्षान है महराष्ट है, दिल्ली है बगएरा और गाजियावाद बगएरा से और पस्चिन मंगाल भी जाता है, इस सामान डिए करें की कोई मिलावत नहीं है, इसकी कोई वाजार्षा में जो बाग तैया है, इस बाग का क्या खास्यत रहती है कि लोग कहते हैं, क्या है इस बाग की खास्यत उसमें यह कि आईरवेद के पौदे लगे हुए हैं, जैसे गुर्मा रहे तेज परता है, यह सब उसके परहेज अगर करके रहें तो बिल्कुल 100% उससे फायदा मिलेगा और किसी बीमारी के जड़ से खात्मा हो सकता है जैसे और भी अपने प्रोडेक्ट है